दोस्तों, IPL की शुरुआत इसलिए किया गया था कि भारत को अच्छे अच्छे खिलाड़ी मिले और भारत के लिए खेले। लेकिन आपको जानकर हैरानी होगी, IPL की फाइनल जो खेल रही है दो टीम केकेआर और सनराइज हैदराबाद, इनमें से एक भी खिलाड़ी टी ट्वेंटी विश्व कप में नहीं जा रही है। इंडिया की जो टीम टी ट्वेंटी विश्व कप खेलने जा रही है, इनमें एक भी ऐसा खिलाड़ी नहीं जो IPL की फाइनल खेल रही है। आपको यह विश्वास नहीं हो रहा होगा, लेकिन यह सच है। केकेआर और सनराइज हैदराबाद के बीच IPL का फाइनल मैच छब्बीस तारीख को खेला जाएगा। लेकिन ये हैरान कर देने वाला कहानी है कि केकेआर में और एसआरएच में एक भी ऐसा खिलाड़ी नहीं जो विश्व कप जा रही है, भारत के लिए खेल रही है। और भारत की टी ट्वेंटी विश्व कप की squad में एक भी ऐसा खिलाड़ी नहीं है जो IPL का फाइनल खेल रही है। लेकिन जब IPL शुरू हुआ था तो कहा जा रहा था कि IPL ऑडिशन होगा टी ट्वेंटी विश्व कप का, बल्कि यह भी कहा गया था कि IPL विश्व कप से पहले शुरू हो रही है, अगर यहां अच्छा खेलोगी तो विश्व कप में भी खेलोगी। लेकिन IPL की फाइनल में इंडियन टी ट्वेंटी squad की एक भी खिलाड़ी नहीं है। मतलब पंद्रह लड़का सिलेक्ट हुई है टी ट्वेंटी विश्व कप के लिए, IPL के फाइनल से एक लड़का तो बनता था। केकेआर से एक खिलाड़ी है जो साथ में जाएंगे लेकिन खेल नहीं रही है, वो है रिंकू सिंह। हालांकि रिंकू सिंह को टी ट्वेंटी विश्व कप की squad में लेना चाहिए था, लेकिन यह बहुत हैरानी की बात है। आप विदेशी खिलाड़ियों को छोड़ दीजिए, जो 16 खिलाड़ी IPL की फाइनल खेलेंगे, जो भारतीय खिलाड़ी है, उनमें से एक भी खिलाड़ी टी ट्वेंटी विश्व कप में नहीं जा रही है। कलकत्ता नाइट राइडर्स और सनराइज हैदराबाद, इनमें कई सारे ऐसे खिलाड़ी थे जिनका जगह टी ट्वेंटी विश्व कप में बनते थे, जो बहुत अच्छा भी कर रहे थे, लेकिन उनको चुना नहीं गया। अभिषेक शर्मा क्या कमाल की बल्लेबाज है, तकरीबन 500 रन बनाए हैं उन्होंने, गेंदबाजी से विकेट भी लिए हैं, अच्छा फील्डर भी है, तेज गति से खेलता भी है, उनको मौका नहीं मिला टी ट्वेंटी विश्व कप में। अभिषेक शर्मा IPL का एक लौता ऐसा खिलाड़ी है जिन्होंने 10 मैच खेलने के बाद 200 का स्ट्राइक रेट मेंटेन किए हैं। अभिषेक शर्मा ने 2024 की IPL में 42 सिक्सेस लगाई है, जो सबसे ज्यादा है। तीन अर्धशतक भी लगाए हैं उन्होंने, लेकिन अभिषेक शर्मा को जगह नहीं मिला टी ट्वेंटी विश्व कप में। रिंकू सिंह टी ट्वेंटी cricket की कमाल की बल्लेबाज है, कमाल की फिनिशर है, उनको भी जगह नहीं मिला टी ट्वेंटी विश्व कप में। रिंकू सिंह ने अभी तक इंटरनेशनल में जितने भी टी ट्वेंटी मैच खेले हैं उन्होंने कमाल कर दिए हैं, मतलब 180 से ऊपर उनका स्ट्राइक रेट है, और क्या चाहिए आपको। नटराजन जो डेथ ओवरों में आग उगलते हैं अपनी गेंदबाजी से, उनको मौका नहीं मिला। नटराजन 2024 के IPL में 19 विकेट निकल चुका है। नटराजन कमाल की बॉलर है और उनको मौका नहीं मिला 2024 की टी ट्वेंटी विश्व कप में।
वरुण चक्रवर्ती ने कमाल की गेंदबाजी की, उन्होंने 20 विकेट निकाला, उनको भी आप नहीं ले गए। Riyan parag जो अब तक खेल रहे थे, फाइनल नहीं खेलेंगे, लेकिन उन्होंने शानदार खेल खेला है, उनको भी अपने नहीं ले गए टी ट्वेंटी विश्व कप में। इनके अलावा भी बहुत सारे खिलाड़ी थे जो टी ट्वेंटी विश्व कप में जगह बन सकते थे, लेकिन उन खिलाड़ियों को बीसीसीआई ने नहीं चुनी। वेंकटेश अय्यर, श्रेयस अय्यर, इन दोनों ने भी शानदार खेल खेला, लेकिन इन दोनों को भी आप लोगों ने टी ट्वेंटी विश्व कप में नहीं लिया। हर्षित राणा जिन्होंने शानदार गेंदबाजी की, उनको भी आपने टी ट्वेंटी विश्व कप में नहीं लिए। भुवनेश्वर कुमार जिन्होंने पावर प्ले में कमाल की गेंदबाजी की, उनको भी आपने नहीं चुनी। हर्षल पटेल, वो तो पंजाब की ओर से खेलते थे, IPL के फाइनल नहीं खेलेंगे, लेकिन वो भी कमाल की गेंदबाज थे, उनको भी आप टी ट्वेंटी विश्व कप में ले सकते थे। लेकिन ओवरऑल चार पांच ऐसे खिलाड़ी थे जो IPL की फाइनल से टी ट्वेंटी विश्व कप में खेल सकते थे, जैसे अभिषेक शर्मा, रिंकू सिंह, वरुण चक्रवर्ती, लेकिन आप लोगों ने उनको नहीं चुना। लेकिन ओवरऑल टी ट्वेंटी विश्व कप के लिए भारतीय टीम को तो घोषित कर दिया गया है और हम उम्मीद ये करते हैं कि यही टीम हमारे लिए टी ट्वेंटी विश्व कप लाएंगे। इसी के साथ दोस्तों आप लोगों से विदा लेते हैं, फिर मिलेंगे। जय हिंद।